Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और इम्पोर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, आप अपने Realme 11x 5G की फ़ोन में caller id announcement को ऑन कैसे करेंगे, जब भी जिसकी भी कॉल आएगी उसका नाम बोलेगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं कैसे आपको करना होता है। सबसे पहले फ़ोन डायलर ओपन करिए, जो आपका कॉल डायलर है जिससे कॉल करते हो। इसके बाद आप लोगों को राइट साइड कॉर्नर में ऊपर की साइड थ्री डॉट दिखेगा, थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करते ही आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा setting नाम से। आपको यहाँ पे setting नाम से जो ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों के स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस फाइनली शो होने लगता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा नीचे आना है, स्लाइड करके नीचे आएंगे। आप लोगों को नीचे आने के बाद फाइनली caller id announcement का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोग एडवांस के नीचे देख सकते हो। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है caller id announcement पे, और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट setting करना है। अगर आप नेवर कर देंगे, ये नेवर ऑलरेडी रहता है, नेवर रहेगा तो नाम नहीं बोलेगा। लेकिन अगर आप दो ऑप्शन में से, जैसे कि फर्स्ट वाला है ऑलवेज वाला, अगर आप ऑलवेज कर देते हैं तो जब भी किसी की कॉल आएगी तो हमेशा वो जो है नाम बोलेगा। लेकिन जो सेकंड ऑप्शन है only when using a handset, इसको चूज कर देते हो तब अगर आपने अपने फ़ोन को ब्लूटूथ से कनेक्ट किया है तब किसी की कॉल आती है तो उस समय नाम बोलेगा।